कौटिल्य का सप्तांग सिद्धांत प्राचीन भारत के मौर्य युग ने दुनिया को एक महत्वपूर्ण ग्रंथ दिया था, कौटिल्य का अर्थशास्त्र। यह राजनीतिक राज्य व्यवस्था में गहरी अंतर्दृष्टि प्रदान करता है। कौटिल्य को भारतीय मेकियावेली के रूप में जाना जाता है क्योंकि वह निर्मम और चतुर रणनीति और नीतियों के कारण युद्ध कला सहित राज्य स्तरीय दृष्टिकोण को दर्शाता है। कौटिल्य सप्तांग सिद्धांत कौटिल्य के अनुसार राज्य की ये सात प्रकृतियाँ अथवा अंग इस प्रकार हैं: स्वामी, राजा, अमात्य, मंत्री, जनपद, दुर्ग, कोष, दंड तथा मित्र। कौटिल्य के अनुसार राज्य रूपी शरीर के उपर्युक्त सात अंग होते हैं और ये सब मिलकर राजनीतिक संतुलन बनाए रखते हैं। राज्य केवल उसी दशा में अच्छी प्रकार कार्य कर सकता है जब ये सातों अंग पारस्परिक सहयोग तथा उचित रूप से अपना अपना कार्य करें। कौटिल्य का सप्तांग सिद्धांत। कौटिल्य ने अपने सप्तांग सिद्धांत में राज्य के सात अंगों का उल्लेख किया है, जो निम्न प्रकार है। एक, स्वामी राजा। कौटिल्य ने राज्य के अंतर्गत स्वामी राजा को अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान दिया है। कौटिल्य के अनुसार राजा ऐसा व्यक्ति होना चाहिए जो उच्च कुल में जन्मा हो, धर्म में रुचि रखने वाला हो, दूरदर्शी हो, सत्यवादी हो, महत्वाकांक्षी हो, परिश्रमी हो, गुणीजनों की पहचान तथा उनका आदर करने वाला हो, शिक्षा प्रेमी हो, योग्य मंत्रियों को रखने वाला तथा सामंतों पर नियंत्रण रखने वाला हो। कौटिल्य के अनुसार राजा में विवेक व परिस्थिति देखकर कार्य करने की क्षमता, प्रजा की सुरक्षा व पोषण की क्षमता, मित्र शत्रु की पहचान तथा चापलूसों को पहचानने की योग्यता होनी चाहिए। कौटिल्य के अनुसार राजा को सैन्य संचालन, सेना को युद्ध की शिक्षा, संधि विग्रह, शत्रु की कमजोरी का पता लगाने की कुशलता, दूरदर्शी आदि गुणों से युक्त होना चाहिए। वह तेजस्वी, आत्मसंयमी, काम, क्रोध, लोभ, मोह आदि से दूर रहने वाला, मृदुभाषी, किंतु दूसरों की मीठी बातों में न आने वाला, दूसरों की हँसी न उड़ाने वाला होना चाहिए। कौटिल्य के अनुसार राजा को दंड नीति, राज्य संचालन, सैनिक शिक्षा, मानवशास्त्र, इतिहास, धर्मशास्त्र, अर्थशास्त्र आदि विद्याओं का झात्ता होना चाहिए। दो, अमात्य। कौटिल्य के अनुसार राज्य का दूसरा महत्वपूर्ण अंग अमात्य अथवा मंत्री है, जिसके बिना राजा द्वारा शासन संचालन कठिन ही नहीं, असंभव है। चूँकि राजकार्य बहुत अधिक होते हैं और राजा सब कार्य स्वयं नहीं कर सकता, अतः उसे ये कार्य अमात्यों से कराने चाहिए। कौटिल्य ने अमात्य का महत्व स्पष्ट करते हुए कहा है कि राज्य एक रथ है। जिस प्रकार रथ एक पहिए से नहीं चल सकता, उसी प्रकार मंत्रियों की सहायता के बिना राजा अकेले राज्य का संचालन नहीं कर सकता। अमात्य की नियुक्ति के संबंध में कौटिल्य ने कहा है कि राजा को योग्य तथा निष्ठावान व्यक्तियों को ही अमात्य के पद पर नियुक्त करना चाहिए।
अपने संबंधियों, सहपाठियों और परिचितों को भी अमात्य के पद पर नियुक्त नहीं करना चाहिए। यदि वे पदानुरूप योग्यता न रखते हो, प्रमादी, शराबी, व्यसनी, अहंकारी तथा वेश्यागामी व्यक्ति को भी अमात्य के रूप में नियुक्त नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसा व्यक्ति विश्वास के योग्य नहीं होता और विभिन्न प्रलोभनों में फंसकर राज्य के गोपनीय तथ्यों को प्रकट कर देता है, जो राज्य और राजा दोनों के लिए अहितकर सिद्ध होता है। अमात्यों की संख्या कितनी हो, इसका निर्धारण करने का कार्य कौटिल्य ने राजा पर छोड़ दिया है। वह राजकार्य की आवश्यकता अनुसार उनकी नियुक्ति कर सकता है, लेकिन कौटिल्य का सुझाव है कि राजकार्य हेतु मंत्रणा करने वालों की संख्या सीमित होनी चाहिए, क्योंकि अधिक लोगों से की गई मंत्रणा से गोपनीयता के भंग होने का खतरा रहता है। कौटिल्य का यह भी सुझाव है कि राजा राजकार्य के संचालन हेतु अमात्यों से परामर्श करे, किंतु यदि उसे उनके द्वारा दिया गया परामर्श राज्य हित के अनुकूल न लगे तो ऐसी स्थिति में वह अपने विवेकानुसार निर्णय लेने हेतु स्वतंत्र है। थ्री। जनपद कौटिल्य ने राज्य का तीसरा अंग जनपद बतलाया है। जनपद के अभाव में राज्य की कल्पना भी नहीं की जा सकती। इसके अंतर्गत कौटिल्य ने जनता व भूमि को सम्मिलित किया है। उसका कहना है कि जनता को स्वामी भक्त करों को चुकाने वाली व संपन्न होना चाहिए। भूमि के संबंध में कौटिल्य का कहना है कि उसमें छन, तालाब, खाने, नदी, उपजाऊ मिट्टी, सैनिक, किले, पर्वत, पशु और पक्षी होने चाहिए। कौटिल्य ने जनपद की स्थापना का विस्तार पूर्वक वर्णन किया है। उसका मत है कि राजा को या तो दूसरे देशों से मनुष्यों को बुलाकर अथवा अपने राज्य की जनसंख्या बढ़ाकर नए जनपदों की स्थापना करनी चाहिए। प्रशासनिक दृष्टि से जनपद स्थानीय द्रोणमुख खाटिक और संग्रहण में बेटा होना चाहिए। एक गांव की जनसंख्या के संबंध में कौटिल्य का मत है कि एक गांव में कम से कम सौ और अधिक से अधिक पाँच सौ घर होने चाहिए। चार। दुर्ग कौटिल्य ने कहा है कि राज्य के लिए दुर्ग भी उतने ही आवश्यक है जितनी जनता, भूमि अथवा राजा कौटिल्य के अनुसार आक्रमण करने की दृष्टि से और अपने राज्य की सुरक्षा के लिए दुर्ग आवश्यक है। दुर्ग मजबूत तथा सुरक्षित होने चाहिए, जिनमें भोजन, पानी और गोला बारूद का उचित प्रबंध होना चाहिए। सुरक्षा की दृष्टि से आवश्यक दुर्गों को कौटिल्य ने अग्र चार भागों में बांटा है। वन। औदक दुर्ग चारों ओर से स्वाभाविक जल, नदी, तालाब आदि से घिरा टापू की भांति प्रतीत होने वाला दुर्ग। दो। पार्वत दुर्ग पर्वत की कंदराओं अथवा बड़े बड़े पत्थरों की दीवारों से निर्मित दुर्ग।
तीन, ढानवन दुर्ग जल और घास रहित भूमि, मरुस्थल में स्थित दुर्ग। चार, वन दुर्ग, चारों ओर दलदल अथवा कांटेदार झाड़ियों से घिरा दुर्ग। पाँच, कोष कौटिल्य ने कोष को भी राज्य का आवश्यक अंग बतलाया है, क्योंकि कोष राज्य की समस्त गतिविधियों का आधार है। कौटिल्य के अनुसार राजा को अपने कोष में निरंतर वृद्धि करते रहना चाहिए। इस हेतु उसे कृषकों से उपज का उठा भाग, व्यापारिक लाभ का दसवां भाग, पशु व्यापार से अर्जित लाभ का पचासवां भाग तथा सोना आदि कर के रूप में प्राप्त करना चाहिए। कोष के संबंध में कौटिल्य का निर्देश है कि राजा को कोष धर्मपूर्वक एकत्रित करना चाहिए, कर उतने ही लगाने चाहिए जिसे जनता आसानी से दे सके। क। दंड सेना। कौटिल्य दंड को राजा की एक उल्लेखनीय प्रकृति मानता है। दंड से तात्पर्य सेना से है। उनके अनुसार दंड राज्य की संप्रभुता को प्रदर्शित करता है। कौटिल्य के अनुसार राजा की शक्ति उसकी सेना, गुप्तचर विभाग, पुलिस तथा न्याय व्यवस्था में प्रकट होती है। कौटिल्य का मत है कि राज्य की सुरक्षा के लिए सेना का विशेष महत्व है। जिस राजा के पास अच्छा सैन्य बल होता है, उसके मित्र तो मित्र बने ही रहते हैं, साथ हीरा भी मित्र बन जाते हैं। सैनिक अस्त्र शस्त्र प्रयोग में निपुण वीर स्वाभिमानी और राष्ट्रभक्त होने चाहिए। कौटिल्य के अनुसार सैनिकों को अच्छा वेतन व अन्य सुविधाएँ प्रदान करनी चाहिए, जिससे वे निश्चिंत होकर देश सेवा में तत्पर रहे। सेवन मित्र। सप्तांग सिद्धांत के अंतर्गत कौटिल्य ने कहा है कि राजा को अपने पड़ोसी राज्यों से मित्रता करनी चाहिए, जिससे आवश्यकता पड्डी डालने पर उनकी सहायता प्राप्त की जा सके। मित्र वंश परंपरागत, विश्वसनीय तथा हितैषी हो और राजा व उसके राज्य को अपना समझते हो। परंतु कौटिल्य ने यह भी कहा है कि मित्र बनाने से पहले राजा को उन्हें परखना चाहिए, जिससे वे धोखा न दे सकें। कौटिल्य के सप्तांग सिद्धांत की आलोचना। कौटिल्य के सप्तांग सिद्धांत की अप्रलिखित आधारों पर आलोचना की जाती है। वन। कौटिल्य के सप्तांग सिद्धांत से हमें राज्य के शरीर सिद्धांत का आभास मिलता है। आलोचकों के अनुसार राज्य को एक शरीर मानना अनुचित है। दो। कौटिल्य ने दुर्ग, कोष, सेना और मित्र को राज्य का आवश्यक अंग माना है। यह बात सत्य है कि ये सभी अंग राज्य के लिए आवश्यक हैं, परंतु इन्हें राज्य का आधारभूत तत्व नहीं माना जा सकता। आलोचकों के अनुसार प्रत्येक राज्य में सेना पाई जाती है, उस पर बल दिया जाता है, किंतु सेना के अभाव में किसी राज्य का अस्तित्व समाप्त नहीं हो जाता। थ्री। आलोचकों के अनुसार संप्रभुता, सरकार, जनसंख्या और भूभाग आधुनिक राज्य के आवश्यक अंग है, परंतु कौटिल्य ने कहीं भी इनका स्पष्ट वर्णन नहीं किया है।
फोर, कौटिल्य द्वारा प्रतिपादित सप्तांग सिद्धांत राजतंत्रात्मक शासन के लिए ही उपयुक्त है। इसमें प्रजातंत्र की पूर्ण उपेक्षा की गई है। यदि आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी प्रकार के एजुकेशनल वीडियो आपको हमेशा प्राप्त होता रहे। और आपके चैनल के सब्सक्राइब करने से और वीडियो के लाइक करने से हमारा मोटिवेशन बढ़ता है, तो हम आपके लिए नई नई प्रकार के वीडियो किसी प्रकार से लाते रहेंगे।